नमस्कार। महाराष्ट्र काडर की ट्रेनी IAS अधिकारी Puja Khedkar से जुड़ा विवाद दो घंटे की फिल्म से मल्टी एपिसोड सीरियल बन गया है साहब। पहले लेटेस्ट बता दें, Puja Khedkar गुमशुदा चल रही हैं। जी हां साहब, गायब हैं, लापता लेडी। अभी पिछले हफ्ते तक Puja Khedkar पर फर्जी दस्तावेजों से IAS में सिलेक्शन पाने का विवाद चल ही रहा था। ताजा खबर यह है कि Puja Khedkar मंगलवार को उत्तराखंड के Mussoorie स्थित Lal Bahadur Shastri राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी यानी L B S N A A नहीं पहुंची। यहां IAS ट्रेनिंग प्राप्त करते हैं, उन्होंने भी की थी। Puja Khedkar को मंगलवार तक अकादमी में रिपोर्ट करने का वक्त दिया गया था। साहब, ये आदेश था। सूत्र कहते हैं कि Puja Khedkar ना ही अकेडमी में वापस लौटी, ना उन्होंने किसी को रिपोर्ट किया और ना ही कोई औपचारिक पत्र या कुछ जारी किया कि वो क्यों नहीं पहुंची हैं। अब मंगलवार तक का टाइम था, बुधवार शाम हो चुकी है, अभी तक उनका कोई अता पता नहीं है। कुछ लोगों का कहना है कि उन्होंने अकेडमी को अनौपचारिक रूप से एक फोन पर बोला कि वो पर्सनल कारणों से मंगलवार तक नहीं पहुंच पाएंगी, लेकिन मैंने जैसे कहा बुधवार हो चुका है। इधर Pune police ने Puja Khedkar से संपर्क साधने की कोशिश की तो उन्हें भी पूजा का कुछ पता नहीं चला। कहा यह जा रहा है कि उनका आधिकारिक रूप से जो उनका फोन है वो Switched off चल रहा है। महाराष्ट्र राज्य प्रशासन को भी उनकी कोई खबर नहीं है। याद रहे, पूजा कोई मामूली नागरिक नहीं, IAS हैं। उनकी ट्रेनिंग से पहले ही होल्ड पर है। दूसरी तरफ खेड़कर ने अलग-अलग जगह पर दिए मॉक इंटरव्यू में बताया था कि उनके माता-पिता अलग हो गए थे। इस आधार पर उन्हें OBC होने का दावा भी किया था। हालांकि लोकसभा चुनाव लड़ने के समय उनके पिता दिलीप खेड़कर ने अपने हलफनामे में तलाक का कोई जिक्र नहीं किया था। अब राज्य पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है। Pune police कहती है कि Delhi से इस संबंध में कुछ निर्देश मिलते ही कार्रवाई शुरू हो जाएगी और Puja Khedkar के माता-पिता के स्थिति के बारे में जानकारी ली जाएगी। बता दें कि पूजा के विवादों में घिरने के बाद संघ लोक सेवा आयोग UPSC ने Puja Khedkar के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी थी। इसके अलावा उनको कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था कि आखिर सिविल सेवा परीक्षा 2022 से उनकी उम्मीदवारी क्यों ना रद्द की जाए और भविष्य की परीक्षाओं से उन्हें क्यों ना रोक दिया जाए। खेड़कर पर जालसाजी, धोखाधड़ी, IT act और दिव्यांगता अधिनियम की धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया था। UPSC की ओर से कहा गया था कि Puja Khedkar के खिलाफ विस्तृत जांच कराई गई। इसमें पता चला कि उन्होंने सिविल सेवा परीक्षा 2022 के नियमों का उल्लंघन किया था।
उनकी परीक्षा में बैठने की एज लिमिट जो थी पूरी हो गई थी। इसके बाद उन्होंने फर्जी तरीके से अपना पहचान बदलकर UPSC की civil service परीक्षा दी थी। उन्होंने अपने नाम, पिता के नाम, मां के नाम, फोटो और साइन तक बदल डाले थे। इसके अलावा मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और पता भी बदला। गलत तरीके से नई पहचान बनाने की वजह से उन्हें लिमिट से ज्यादा बार परीक्षा में बैठने का मौका मिला था। तो साहब ये था पूजा खेड़कर से इस एपिसोड में हमारे पास जितना था वो हमने आपको बता दिया। नए एपिसोड यानी अपडेट के साथ आपसे फिर मिलेंगे। धन्यवाद।